Hello Dosto, welcome back to Appsupdate YouTube channel. दोस्तों आज मैं bataunga कि अगर आपने आपकी gallery, जो फ़ोन की gallery है, फ़ोन की gallery से कोई भी photo हो या वीडियो हो डिलीट कर दिया और वही photo अगर आपने दो साल पहले या तीन साल पहले डिलीट किया था या पाँच साल पहले डिलीट किया था तो वो photo कैसे फिर से वापस लाओगे? क्या यह मुमकिन है? फ्री app में वो मुमकिन है कि जो भी प्ले स्टोर पर app है। तो आज मैं लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊँगा कि आप किसी भी photo हो या वीडियो हो कैसे उसको वापस ला सकते हो, recover कैसे कर सकते हो। तो जैसे कि अभी देख सकते हो मेरे हाथ में ये फ़ोन है और इसी फ़ोन में एक photo देख रहे हो मेरे gallery पे जो कि पिक्चर्स में, ये दो photo से एक photo मैं यहाँ से आपके सामने डिलीट कर देता हूँ। जैसे डिलीट कर दिए ये photo चला गया। अभी देखना एक app की मदद से मैं स्कैन करके इस photo को फिर से दोबारा recover कर लूँगा। तो अभी देखो ये app है, इस app को जैसे ओपन करता हूँ, ओपन करके स्कैनिंग कर रहा हूँ। जैसे ही स्कैनिंग पे दबाया इस तरह से ये app ओपन होता है। फिर स्कैनिंग देख सकते हो जो कि स्कैनिंग हो रहा है। तो स्कैनिंग होने के लिए थोड़ा टाइम लेता है क्योंकि ये बहुत सारा app photo डिलीट किया था। तो जैसे स्कैनिंग हो गया ये photo यहाँ पे आ गया जो कि देख सकते हो recover आया है। तो अभी मैं recover कर लिया और फिर मैं gallery पे इस तरह से ये photo फिर से recover हो गया और आ गया। जैसे कि दोस्तों देखा आपको कैसे लाइव प्रूफ के साथ दिखाया। तो अगर आपको इस app को चाहिए और ये कैसे प्रोसेस करना है, कैसे आप ला सकते हो, इस video में फुल तरीके से bataunga. तो इस video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूँ आपका ही इस यूट्यूब चैनल Appsupdate में। दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम करे चलो देखते हैं, let's get started. दोस्तों अगर आप भी चाहते हो बिल्कुल इसी तरह से अगर आपके फ़ोन से दो साल या तीन साल या चार साल या पाँच साल या दस साल पहले भी क्यों ना डिलीट हो photo, वो photo वीडियो को आप फिर से वापस कैसे ला सकते हो, वो भी फ्री में। क्योंकि बहुत सारे ऐसे app प्ले स्टोर पर है, लेकिन प्ले स्टोर का app क्या होता है उसमें कुछ ही फ्री होता है, फिर जाके आपको एग्जैक्टली नहीं आता है और फिर पैसा लगता है। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको फ्री एक ऐसा app लेके आया हूँ जो ये app को देख के आप कहोगे इतना दिन पहले इस app को क्यों नहीं मिला। जी हाँ दोस्तों, तो video को ध्यान से देखना। तो आपको करना क्या है, जो video देख रहे हो इसी को video को पहले लाइक कर देना है और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आपको सब्सक्राइब करके इसके साथ बेल आएगा, ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना है। और जो video देख रहे हो सिंपली नीचे ऐड अ पब्लिक कमेंट आएगा, ऐड अ पब्लिक कमेंट में आपको यहाँ पे कमेंट कर देना है photo recovery, photo recovery फिर लिख देना है app. जैसे दोस्तों ये कमेंट कर दोगे photo recovery app तो कमेंट हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको करना क्या है, ध्यान से देखो, ये एक app है जिस app को आपके फ़ोन में पहले इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद उसमें स्कैन करके सारा photo जितना भी डिलीट किया था सारा आ जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको आपके फ़ोन में जो गूगल क्रोम है, सिंपली आपको गूगल क्रोम पे चले जाना है। जैसे गूगल क्रोम पे चले जाओगे फिर आपको सर्च और टाइप वेब एड्रेस आएगा। यहाँ पे आपको सर्च और टाइप वेब एड्रेस में आपको सर्च करना है। क्या सर्च करना है, आपको लिखना है T E C H F E L T S, ये सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरफ से आएगा, फिर इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे इसमें क्लिक करोगे, इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो जो कि ये इस तरफ से सर्च वाला बटन, तो इसी सर्च वाला बटन में आपको यहाँ पे लिख देना है recover, recover photo, बस इतना कमेंट कर, इतना लिखना है। लिख के आपको यहाँ पे सर्च करना है। जैसे recover photo लिख के सर्च करोगे फिर यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है और आने के बाद सबसे पहले आ जाएगा how to recover deleted photos and videos, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे इसमें क्लिक करोगे फिर आपके सामने नीचे आ जाना है। तो आप जैसे नीचे आ जाओगे दोस्तों, तो नीचे आ जाने के बाद यहाँ पे ऐप लिंक मिलेगा और इसी तरह से डाउनलोड नाउ आएगा। तो इसी डाउनलोड नाउ में क्लिक करके दोस्तों इस ऐप को आपको आपके फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। और जैसे इंस्टॉल आप कर लोगे, अभी मैं आपके सामने दिखाता हूँ लाइव प्रूफ। सबसे पहले मैं जाता हूँ gallery पे। Gallery पे जाने के बाद देख सकते हो यहाँ पे मेरा फोल्डर है। तो अभी मैं सिंपली पिक्चर में क्लिक करता हूँ और पिक्चर में से मेरा एक खुद का ही photo, ये जो photo है यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ। जैसे delete one photo from this album, तो येस डिलीट कर देना है। जैसे डिलीट कर दिया, देखो ये photo यहाँ से gallery से चला गया, पिक्चर फोल्डर पे था, अभी देखो नहीं है। लेकिन ये जो एक ऐप है, जैसे मैंने कहा वैसे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद उसको आप स्कैन करना है। तो अभी मैं दिखाता हूँ। फिर जैसे ये ऐप है, ऐप को ओपन करके स्कैन करोगे, जैसे ये ऐप है ये ओपन हो रहा है, जैसे ये लोडिंग देख रहे हो तो आपको थोड़ा टाइम इंतज़ार करना है। करने के बाद सबसे पहले आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करना होगा, मैं इंग्लिश कर देता हूँ, फिर राइट कर दिया। फिर यहाँ पे इस तरफ से इसमें क्लिक करके फिर स्किप वाला ऑप्शन में क्लिक कर देना है। जैसे ही कर दोगे, कर देने के बाद दोस्तों फिर आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे देख सकते हो डीप स्क्रीन फिर photo, तो आपको ये photo में डीप स्क्रीन जो है इसी डीप स्क्रीन में आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप क्लिक करोगे फिर अलाउ कर देने के बाद सिंपली यहाँ पे स्कैनिंग बता रहा है और यहाँ पे आपको यही मेन चीज़ है जो स्कैनिंग होता है। फिर यहाँ पे देख रहे हो scanning is depend on number of files, मतलब यहाँ पे आपको स्कैनिंग होने के लिए दो मिनट भी लग सकता है या तीन मिनट भी लग सकता है, वो डिपेंड करता है अगर आपका फ़ोन का एज कितना हुआ है। जैसे ये मेरा फ़ोन पिछले तीन साल से यूज़ कर रहा हूँ, तो तीन साल में जितना भी मैंने photo वीडियो डिलीट किया सारा वापस आएगा। जैसे स्कैनिंग हो रहा है तो अगर आपका फ़ोन तीन साल हो गया या पाँच साल हो गया, उसी पाँच साल के अंदर आपने कितना डिलीट किया photo, अगर एक साल से यूज़ कर रहे हो अपने फ़ोन को और उसी एक साल में कितना भी photo क्यों ना डिलीट कर दो आप, फिर भी यहाँ पे स्कैनिंग करके वो सारा का सारा photo आएगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हो स्कैनिंग हो रहा है, बाप रे इतना सारा photo मैंने तीन साल में डिलीट कर दिया, अभी भी स्कैनिंग स्कैनिंग हो ही रहा है। तो पूरी तरह से स्कैनिंग हो चुके हैं। फिर देख सकते हो प्लीज़ वेट बता रहा है, तो आपको भी इसी तरह से इंतज़ार करना होगा, फिर जितना भी photo है शो होगा। फिर धीरे धीरे यहाँ पे जो भी ये देख सकते हो रिकवरेबल जो भी इस तरफ से होगा। जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपके सामने ये photo डिलीट किया था, देख सकते हो ये आ गया, जो कि यही वो photo है जो कि 1.07 एमबी का। तो इसको आपको मैं recover करता हूँ सिंपली फ्री में, इसमें क्लिक किया और यहाँ पे recover का ऑप्शन आएगा, तो मैं सिंपली recover में क्लिक करता हूँ। जैसे recover में क्लिक किया, ये देखो photo recover हो गया और कुछ photo और भी मैंने recover किया था, देख सकते हो। तो अभी मैं दिखाता हूँ सिंपली मैं recover हो गया। अभी मैं जाता हूँ मेरे gallery पे।
और जैसे मैं अभी gallery ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो पिक्चर्स में अभी दो फोटो आ गया, फिर से वही फोटो यहाँ पे दिखा रहा है, क्योंकि मैंने जो डिलीट किया था वो फिर से वो photo वापस लेके आया और वो recover कर लिया। देख सकते हो जो कि आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ।
तो दोस्तों जैसे कि आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाया कैसे देख सकते हो एक ऐप की मदद से मैंने जो भी photo डिलीट किया था वो photo फिर से वापस आ गया। तो अगर आपको ये video pasand aya ना तो एक like ज़रूर कर देना। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे अगले दिन अगले video में। तब तक के लिए खुश रहो, जय हिंद।